Welcome to all of you guys, this is Shukla और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि jee mains और नीट एग्जाम 2020 फर्दर पोस्टपोन होंगे या फिर जुलाई के लास्ट में जो शेड्यूल फिक्स किया गया है उसमें ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। ये जो सवाल है अभी तक सवाल ही बने हुए हैं, ये एग्ज़ाम पोस्टपोन होंगे या फिर जो पुराना शेड्यूल उसमें एग्ज़ाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। और इन सवालों का अगर आप जवाब तलाशने जाते हो तो आपको तारीख पे तारीख वाला वो डायलॉग याद आ जाता है। तो यहाँ पे अभी तक कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट या फिर ऑफिशियल अनाउंसमेंट ना तो Mhrd की तरफ से और ना ही nta की तरफ से की गई है। लेकिन यहाँ पे nta ने jee mains की ऑफिशियल साइट को अपडेट किया है, जिसके कारण बच्चे कंफ्यूज हो गए हैं। बहुत सारे बच्चों की कमेंट्स आ रही हैं, इंस्टा पे मैसेज आ रहा है कि ये जो साइट अपडेट हुई है उसके बारे में कुछ जानकारी दीजिए। nta ने jee mains के ऑफिशियल साइट को अपडेट किया है और वहाँ पे जो न्यूज़ एंड इवेंट का सेक्शन है उसमें अवेलेबल सून का एक ऑप्शन ऐड कर दिया है। ये जो ऑप्शन है ये बच्चों को कंफ्यूज कर रहा है। इसी के रिगार्डिंग बच्चे क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या ये ऑप्शन एडमिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन के लिए है। बहुत सारे बच्चों को ऐसा लग रहा है कि अब एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं होगी, जो अवेलेबल सून लिखा गया है ये एडमिट कार्ड के लिए लिखा गया है कि jee mains के एडमिट कार्ड आने वाले हैं, क्योंकि ऐसा बोला जा रहा है कि थर्ड जुलाई को jee mains के एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिए जाएंगे। तो देखो ये जो ऑप्शन दिया हुआ है अवेलेबल सून का वो एडमिट कार्ड के लिए नहीं है। ये ऑप्शन आपको किसी नए नोटिस के लिए दिया गया है। कोई नया नोटिस jee mains के लिए आने वाला है nta की तरफ से जल्द ही, इसीलिए इन्होंने ये ऑप्शन न्यूज़ एंड इवेंट्स में दिया है। कभी भी अगर आप nta की ऑफिशियल साइट या jee mains की साइट खोलते हो ना, तो जो एडमिट कार्ड की इंफॉर्मेशन होती है वो आपको साइट पे नहीं दी होती है, ठीक है। साइट पे पहले से ही नहीं बता देते हैं कि हम आपके एडमिट कार्ड इस डेट को रिलीज़ करने वाले हैं या फिर अवेलेबल सून का कोई ऐसा ऑप्शन डाल के आपको एडमिट कार्ड की जानकारी देते हैं। ऐसा कुछ नहीं होता है। एडमिट कार्ड के बारे में अगर आप देखे होगे, आपने एडमिट कार्ड जनवरी का भी डाउनलोड किया होगा, तो आपको यहाँ पे ये जो खाली स्थान दिख रहा है ना, यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखता रहा होगा एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए, ठीक है ना। तो ये जो ऑप्शन आ रहा है अवेलेबल सून का, ये किसी नए नोटिस के लिए आ रहा है। बच्चों के जो डाउट्स थे, बहुत ज़्यादा कमेंट्स आ रही थी, बहुत सारे बच्चे इंस्टा पे मैसेज कर रहे थे, तो उनको बता दूँ कि ये जो ऑप्शन है ये आपके नए नोटिस के लिए है। jee mains से कोई नया नोटिस आने वाला है nta की तरफ से jee mains के रिगार्डिंग, ठीक है ना। तो कंफ्यूज मत हो, ये जो ऑप्शन है ये नए नोटिस के लिए है। बाकी jee mains के लिए जो अपडेट है वो थर्ड जुलाई को आने की बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, ठीक है ना। थर्ड जुलाई को आपको कोई भी नया अपडेट ऑफिशियली मिल सकता है जो कि फाइनल अपडेट होगा, ठीक है। तो ये थी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन। डिप्रेशन में जाने से या फिर अपना मोरल खोने से कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। अपनी पढ़ाई पे फोकस करो, बाकी जो चीज़ें हैं वो चलती रहेंगी। जो तुम्हारे हाथ में है, जो चीज़ें तुम्हारे कंट्रोल में है उसे करने की कोशिश करो, जो तुम्हारे कंट्रोल में नहीं है उसे जिसके कंट्रोल में है उसके हाथ पे छोड़ दो, ठीक है ना। तुम सिर्फ पढ़ाई कर सकते हो, एग्ज़ाम की डेट्स डिसाइड नहीं कर सकते हो। जिसे डिसाइड करना है उसे करने दो, अपने काम पे फोकस करो।